नमस्ते दोस्तों आएम प्रफेसर देवासिशोता आश्ट्रोलोजर बास्तुवित 24 अक्टूबर को आ रहा है लक्ष्म पूजा धनका देवी मा लक्ष्म की पूजन होगी उस तिन क्या क्या मानने से कल्यान प्राप्त होगा उसके इविश्य में मैं बात करूँगा उस तिन सवेरे स्नान करके एक बार पाठ केजिए कनक धारास्तोत्रम और स्री सुप्तम उसके बाद एक सो आठ बार पढ़िए ओं स्रीम नमहा उस तिन मा लक्ष्म के मंदिर जाके चार या आठ कमल का फूल दान किजिए कल्यान प्राप्त होगा एक ग्यारा अक्टोबर को सवेरे चार बजे उठके स्नान करके पढ़िए आठ बार ओं स्रीम नमहा उसके बाद छट पर या घर के बाहर जाके एक रूप्या काइन लेके पश्चिम की ओर देखें और मन में जो है माता लक्ष्मी जी को मांगिए उसके बाद घर चले आईए और उस एक रूप्या काइन को क्यास बक्स में रख लेजिए ये बहुत इंपोर्टांट है ये छोटी सी टोट के मानिये कल्यान प्राप्त होगा त्हुत विवर्डूर्वर्ण उस्ट्क्राइबर्स प्लिस लाइक और भूट की ओने आला सुट्प्रावर्ण आईए